हैलो जी साथ शिरी अकाल जी सारे आनो जरूरी ते आन देन जोग क्रेलू का मदियां गला नमबर एक जाता सोचन ते टैंचन लेन वाले इंसान ना ते चेरे ते बुड़ापा बहुत जाल दी दिखन लग जानता है नमबर दो कीता नू पता है जी रपुन के खान नाण मोदी पदबू दूर हो जानती है नमबर तेन प्याज दी खुशबू सुंगण नाण देल मजबूत हुनता है नमबर चार तेज चलन वाले व्यक्ती दा सरीर कदे भी टिल्ला नहीं पेंता नमबर पांज अखरोट खान वाले इंसान नू कदे वी साधी तकलीफ नहीं हुन्दी नमबर शे जिना और तानू मटापे दी शकायत रेंदी है अते लतना वीच खचा रेंदा है उना नू चाड बिल्कुल नहीं खणे जाहीदे नमबर साथ तक चानू हमेशा हालका ठंडा करके ही पीड़ना चाहीदा है जादा गर्म चाय पीड़नाड कैंसर हो सकता है नमबर आठ जेकर पेट वीच जादा गैस बन दी हो वेता मेथी दानेदा परजोग करना चाहीदा है नमबर नौर जानना सवेरे शेहद लेंड नाड देल दियां बमारियां तो बचया जा सकता है नमबर दास अद रकला संदे पेस्ट नू देर तक रखन लई इस वीच थोड़ा जिहा गर्म तेल मला दियो अते फरीज वीच रख दियो नमबर ग्यारां जेकर चक्कर जादा ओंदे हानता छोटी अलाइची चब के पाणी पीन नाड अराम मिलता है नमबर बारां हड़ियां मजबूत करन लई मखाने अते नारियल दा हाफते वीच दो बार सेवन करो नमबर तेरां गाँ देके ओदियां दो तेन बूंदा नाकच पाण नाड माईग्रेन दे दर्दच बहुत अराम मिलता है नमबर चौदां बचे होई चौडा नू गर्म करन लई पहला इस वीच थोड़े जे पाणी दे चिटे दियो अते फिर टा कके हलके सेखते गर्म करो नमबर पंदरां रोटियां नरम बणाना चाउंदे हो ता आटा गोंदे समय को से पाणी दिवर्तों करो नमबर सोडां मटरां दा रांग हरा रखन लई एना नू उबाल दे समय इस वीच एक चुटकी पर चिन्नी पादेओ नमबर स्तारां क्रिस्पी पकोडे बढ़ाण लई बेसन दे मिशरन विच दो टी स्पून गर्म तेल पादेओ नमबर अठारां सूर्ज मुखी दे तेल दी मारिश कर नाड़ बाल मजबूत मलायम ते रेशमी हो जान दे हन नमबर उन्नी रुजानना खाली पेटन हो अण नाड़ तुसी हमेशा जवान अते तांदरूस्त रहन दे हो नमबर भी खाना बणोंदे समय हिंक दी वारतों जरूर करो इस नाड़ खाना पचण चा असानी होबेगी नमबर उक्की मखण फ्रीजर चे रुखण नाड़ जम गया है तां इसनू नार्म कारल लई छोटे छोटे टुकडेयां वीच काट देओ वीडियो देखना वास तेज तो डस आरे हैं तो बहुत बहुत तांवाद प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लियो जी ते वीडियो नो लाइक कर देओ ते हो सक्या तो शेयर कर देओ जी